हेलो दोस्तों, मैं हूं सफल और आप देख रहे हैं सफल व्लॉग। दोस्तों, ऐसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल के माध्यम से यूपीसीटी एग्ज़ाम से जुड़ी हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहती है। हमारी तरफ से ये कोशिश रहती है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो यूपीसीटी एग्ज़ाम से जुड़ी प्रोवाइड करा सकें। COUSELING से रिलेटेड हो, कट ऑफ से रिलेटेड हो, चाहे online exam से रिलेटेड हो, प्रोवाइड कराने की कोशिश करते हैं। सारी जो वीडियोज़ हैं हमने चैनल पे डाल रखी हैं। अब यूपीसीटी जो एग्ज़ाम है वो पाँच और छः तारीख को कंडक्ट होना है और ऑनलाइन मोड में एग्ज़ाम होना है। तो इस तरह से बहुत सारे लोगों ने अभी तक ऑनलाइन मोड में एग्ज़ाम नहीं दिया है, उनके लिए एक लाइव डेमो मैं इस वीडियो के जरिए बताऊंगा किस प्रकार से online exam देते हैं। साथ ही साथ मैं बता दूं, यूपीसीटी का जो admit card है एक तारीख को जो जारी हो गया था, उसमें लगभग चार पन्नों का admit card है, चार पेजेस हैं admit card के। तो बहुत सारे लोगों को ये डाउट आ रहे हैं वो चार पेजेस ले जाने हैं या नहीं ले जाने हैं। बहुत सारे लोगों को ये डाउट आ रहा है सेल्फ डिक्लेरेशन जो फॉर्म है वो किस प्रकार से भरेंगे। तो सारी जो इन्फॉर्मेटिव वीडियो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ध्यान से सुन लेना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी UPCET self declaration and जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं उसकी वीडियो मैंने डाल रखी है, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और साथ ही साथ मैं बता दूं आपको UPCET previous year question paper MC और बी फार्मा के अभी तक आपको एक डेमो नहीं मिल पाया, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram channel की लिंक दी हुई है, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ पर्सनली कोई भी डाउट है Instagram पर सफल व्लॉग को सर्च करके या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है वहां से जाकर follow कर लेना, तो हम Instagram पर पर्सनली आपके जवाब जरूर देंगे। और साथ ही साथ मैं बता दूं UPCET online exam जो कंडक्ट होने वाला है उसको लेकर जो आपकी परेशानी है इस वीडियो के जरिए सारी क्लियर कर देंगे, कोई भी परेशानी इस वीडियो के बाद आपको नहीं आएगी। तो सीधे आपको लिए चलते हैं ऑनलाइन मोड में किस प्रकार से एग्ज़ाम होगा, आपको इस वीडियो के जरिए सारी फीलिंग आ जाएगी किस प्रकार से यूपीसीटी ऑनलाइन मोड में एग्ज़ाम होगा। तो इस वीडियो में नया है तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पे नया है तो चैनल को SUBSCRIBE कर लेना और शेयर करना हमारी वीडियो को। तो हम सीधे आपके टॉपिक पर बात करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मेरी सलाह यही रहेगी कि इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। बहुत सारे लोग स्किप कर करके वीडियो तो देख लेते हैं, फिर बाद में comment के जरिए पूछते हैं कि पासवर्ड क्या डलेगा, यूज़र आईडी क्या होगी। तो सारी चीज़ें इस वीडियो के जरिए डिस्कस करेंगे किस प्रकार से यूज़र आईडी पासवर्ड डलेगी। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लेना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। पूरी जो वीडियो है लाइव आपको एक फीलिंग आ जाएगी कि किस प्रकार से एग्ज़ाम होते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूँ, आपको कुछ इस प्रकार से जो स्क्रीन पर आप जो देख पा रहे हैं कुछ ऐसा ही आपको देखने को मिलेगा जब आप कंप्यूटर हॉल में घुसेंगे, कंप्यूटर के सामने जब आप बैठेंगे तब आप देख पा रहे होंगे सिस्टम नेम दिया है। इस प्रकार से आपका सिस्टम नेम लिखा होगा और आपका कैंडिडेट नेम है, आपका नाम लिखा होगा, सब्जेक्ट नेम है, आप किस कोर्स से हैं, किस सब्जेक्ट से हैं वो लिखा होगा। तो सिस्टम नेम के जो बगल में आप देख पा रहे होंगे ब्लॉक टाइप का बना है, तो इसमें आपको आपकी फ़ोटो लगी होगी। अगर सिस्टम नेम में कंडी सिस्टम नेम जो है उसमें आपका जो चेहरा है वो शायद स्कैन किया जाएगा और देखा जाएगा कि जिस सिस्टम में आप बैठे हैं वो आप ही का है या नहीं। और आपको कैंडिडेट जो नेम लिखा हुआ है उसमें अगर आपका नाम नहीं आता है और जो फ़ोटो है वो आपकी बन के नहीं आती है तो जल्दी से आपको कांटेक्ट करना है इन्विजिलेटर से और आपको कहना है उनसे कि हमारी जो फ़ोटो और नेम है वो नहीं आ रही है। आमतौर पर ऐसा बहुत रेयर केसेस में होता है, अगर हो तो आपको खुद से कुछ भी नहीं करना है, सीधे आपको वहाँ पर जो भी टीचर हों या इन्विजिलेटर हों उनसे जाकर आपको बिल्कुल कांटेक्ट करना है और साथ ही आपको उनसे कहना है जो आपकी प्रॉब्लम है। कुछ कभी भी जो चीज़ समझ में ना आए तो प्लीज़ खुद से मत करना, उधर पे बहुत सारे लोग आपको मिल जाएंगे जो आपको डायरेक्शन देंगे, तो खुद से कोई चीज़ मत करना। तो आपको मैं बता दूं, सिस्टम नेम लिखा होगा, कैंडिडेट नेम लिखा होगा, सब्जेक्ट नेम लिखा होगा, फोटो लगी होगी बगल में और आपका शायद फेस स्कैन किया जाएगा। उसके पर, उसके बाद ये देखिए आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं नीचे की तरफ लॉगिन डेमो। मैं आपको बता दूं यूजर नेम जो होता है वो आपको पहले से डला होगा। जी हाँ, फिर से बोल देता हूँ, यूजर नेम है वो आपका पहले से डला होगा। अब पासवर्ड की बात आती है, पासवर्ड में क्या डालना है, तो पासवर्ड में सिंपली बिल्कुल आपको जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरते टाइम डेट ऑफ बर्थ जो डाल रखी है या admit card में जो डेट ऑफ बर्थ मेंशन है उसी को आपको डाल देना है पासवर्ड में। जी हाँ, दोबारा सुन लीजिएगा, जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसको ही आपको पासवर्ड में डालना है और सीधे से आपको प्रोसीड टू लॉगिन में क्लिक कर देना है। आप तो दोस्तों जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे, जैसा कि आप इधर पे देख रहे हैं, और इनको इसमें साफ-साफ लिखा है please read the instructions carefully. तो इनको आपको ध्यान से थोड़ा सा दो चार मिनट पढ़ लेना है, क्या-क्या चीज़ें हैं, क्या कुछ ड्यूरेशन रहने वाला है और किन-किन बटन से किन-किन कहाँ कहाँ पर क्लिक करने से क्या-क्या चीज़ें होती हैं। इसमें दिया हुआ है वाइट पर क्लिक करेंगे तो आपको you have not visited the questions, ऐसी कुछ आपको इंस्ट्रक्शंस आने हैं। आप स्क्रीन पर भी दिए हुए हैं, पढ़ लीजिए। तो अगर मैं पढ़ने जाऊंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अगर आपको, अ, इंस्ट्रक्शंस वाली वीडियो चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के जो इंस्ट्रक्शंस हैं, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट कैसे होता है, ऑनलाइन टेस्ट कैसे होता है, सीधे मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी भी डाल रखी है, सारे इंस्ट्रक्शंस को बोल बोल के बताया। तो आपको इधर पे क्लिक कर देना, I have read the understood the instructions and आपको प्रोसीड कर देना है। तो इस प्रकार से आपका जो है वो टाइमिंग आपको शो होगा स्क्रीन पर, और ऐसे ही आपका जो टाइमिंग है, कैंडिडेट नेम है, एग्ज़ाम नेम है, सब्जेक्ट नेम है, इस प्रकार से शो होगा। और सब्जेक्ट नेम जैसा कि है वो, वो आपका अभी बीटेक वालों का मैं खोल रखा हूँ तो बीटेक वालों का आ रहा है, मगर वहाँ पर जब आपका सब्जेक्ट होगा उसके आधार पे आपका आएगा। एग्ज़ाम नेम जो है वो आपका आ जाएगा, जैसे कि यूपी सी टी एग्ज़ाम है तो आपका वही आएगा। अब आप स्क्रीन पर देखिएगा कि कुछ इस प्रकार से आपके जो क्वेश्चंस हैं वो खुलकर आ जाएंगे। देखिए स्क्रीन पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि कुछ इस प्रकार से आपके जो क्वेश्चंस हैं वो आपके खुलकर आ जाएंगे। तो अब आपको सीधे पे सीधे आप देख पा रहे होंगे, आप अगर मान लो आपको लगा कि ये बी ऑप्शन करेक्ट है तो आपको बी पे क्लिक कर देना है। आप चाहें तो इसको बदल भी सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। फिर आपको अगर आपको सेव करके नेक्स्ट में बढ़ना है तो आप उसमें बढ़ सकते हैं। अगर save and mark for review, mark for review मतलब ये होता है कि अगर आपको बाद में ये रिव्यू करना है तो आपको ऊपर जो है साइड में शो हो जाएगा कि किस प्रकार से आपका जो कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए गए हैं। तो आपको ऐसे ही सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक कर देना है, तो आपका जो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका खुल के आ जाएगा। तो इसी प्रकार से आपको सारी चीज़ें करनी है और आपको बिल्कुल भी तकलीफ़ लेने की ज़रूरत नहीं है। इधर पे सारे इंस्ट्रक्शंस दिए होंगे, जैसे कि मैंने अभी पहला क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिया है तो इधर पे पहला लिख के आ जाएगा आंसर्ड, और अगर आपने मार्क फॉर रिव्यू करके रखा होगा तो आ जाएगा नॉट आंसर्ड। जो क्वेश्चंस हैं वो भी आपको नंबर बन के आएंगे, कितने क्वेश्चंस आपने विजिट कर लिए हैं, कितने क्वेश्चंस के आंसर दे लिए हैं, कितने विजिट नहीं किए हैं और किन कितने के आंसर नहीं दिए हैं, मार्क फॉर रिव्यू कितने क्वेश्चंस किए हैं, answer and mark for review यानी आपने आंसर तो दे दिया मगर छोड़ दिया है कि हम इसको देखते हैं बाद में क्या चीज़ें होती हैं। तो आपको सारी चीज़ें इस प्रकार से करनी है। I hope आ रही होंगी, आपको ऐसे कुछ इंटरफेस दिखाई देगा, आपको ऐसे ही आगे बढ़ते जाना है। ऐसे ही अगर आपने दूसरे क्वेश्चन का ऐसे आंसर दे दिया फिर आपको सेव एंड नेक्स्ट। अब आपको कोई क्वेश्चन ऐसा आप मान लीजिए इसका क्वेश्चन में आपको डाउट लग रहा है कि थ्री आंसर सही है और आपको ये भी डाउट आ रहा है हो भी सकता है कि गलत हो जाए, तो आपको क्या करना है, save and mark for review. तो इसमें क्या हो जाएगा, आपको सीधे नया क्वेश्चन आ जाएगा और ये जो क्वेश्चन है वो मार्क फॉर रिव्यू के लिए चला जाएगा। मतलब कि लास्ट टाइम पे जो क्वेश्चंस आपने मार्क फॉर रिव्यू के लिए छोड़ दिए हैं वो आपको शो हो जाएंगे। आप उधर पे जा सकते हैं, इधर जो ऑप्शंस दिए हैं उसके उसके आधार पे। तो आप समझ पा रहे होंगे आपको सारी चीज़ें ऐसी ही आप mark for review and next भी कर सकते हैं, थ्री का आंसर ना देकर आप ऐसे ही इधर पे मैं आपको एक क्वेश्चन दिखा देता हूँ। अगर आपको ये आंसर नहीं आ रहा है तो mark for review and next, यानी आपको इसका आंसर ही नहीं आया, आपको लास्ट के लिए इसको छोड़ देना है। समझ पा रहे हैं? ये सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ केवल इसलिए कि एक तरीके से आपको थोड़ी सी डर ना लगे और आपको थोड़ी इस वीडियो के ज़रिए फीलिंग आ जाए कि क्या चीज़ें आपके साथ होती हैं। और आपको जो रिमेनिंग टाइम है लगातार आपको स्क्रीन पर शो होता रहेगा, आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जितना टाइम बचेगा सब कुछ आपका शो होगा स्टार्टिंग से लेकर एंड तक। तो आपको I hope सारी वीडियो मैंने इस वीडियो में क्लियर कर दिया है किस प्रकार से जो आप देख पा रहे होंगे बटन्स बने हैं, नॉट विजिटेड आप वाइट कलर में देख पा रहे होंगे नॉट विजिटेड, जितने क्वेश्चन आपने विजिट नहीं करे हैं वो आपके <clears throat> शो होंगे, नॉट आंसर्ड रेड में आपको नॉट आंसर्ड शो होगा। कुछ बिल्कुल लगभग सारा सेम ही होगा, बस आपको कुछ चीज़ें में भी आपको चेंजेस मिले, मगर ऐसा ही आपका ऑनलाइन बेस्ड एग्ज़ाम होगा। और आपको इंस्ट्रक्शंस अगर इसके पढ़ने हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में online exam का एक वीडियो डाल रखा है, किस प्रकार से क्या इंस्ट्रक्शंस हैं उनको देख लेना। साथ ही साथ जो admit card जारी हुआ है, चार पेजेस का admit card है, क्या कुछ आपको self declaration फॉर्म कैसे भरना है, क्या चीज़ें हैं, आपको सीधे कर देना है। I hope ये वीडियो पसंद आई। अगर आपको ऐसे ही और भी नॉलेजेबल वीडियोस चाहिए, अभी आगे COUSELING का टाइम आएगा और कट ऑफ का टाइम आएगा तो हम अपने चैनल के माध्यम से सारी चीज़ें क्लियर करने का प्रयास करेंगे। अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर लेना, क्योंकि हम आप तक लगभग ये कोशिश करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियोस पहुंचाने का प्रयास करें। तो इस वीडियो में भी हमारी काफ़ी ज़्यादा एफर्ट्स लगे हैं, तो इस वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को SUBSCRIBE करना और शेयर करना हमारी वीडियो को।